Hello friends, welcome to EduHub online classes. मैं हूं जयंत। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं राजस्थान के अंदर एक बम्पर वैकेंसी आने वाली है, ldc की वैकेंसी। ldc की वैकेंसी के ऊपर आज मैं आपसे पूरा डिस्कस करने वाला हूं। अगर आपका लक्ष्य ldc बनना है तो ये वीडियो जो है एंड तक जरूर देखिएगा। 2018 के अंदर आई थी ldc भर्ती, अब जो है 2022 इसके अंदर आने वाली है और बहुत ही अच्छी पोस्ट है। 14,000 पोस्ट पर आने वाली है ये वैकेंसी। तो नंबर ऑफ वैकेंसी भी बहुत सही है। अगर इसमें सिलेक्शन नहीं तो गवर्नमेंट जॉब पे तैयारी करना छोड़ दीजिएगा। ये सोचकर तैयारी करो दोस्तों कि मुझे ldc क्लियर करना है। देखो दोस्तों, इतना गोल्डन अपॉर्चुनिटी कभी नहीं मिलती कि आपका एग्जाम डेट फिक्स है, आपको एग्जाम के लिए अभी भी जो है टाइम दे रखा है, कम से कम 8 महीने आपके पास पड़े हैं। ठीक है, दिसंबर में आपका एग्जाम होना तय किया गया है। तो आप सोच सकते हो दोस्तों, आपके पास सफिशिएंट टाइम है और ये वैकेंसी 100% आएगी। मैंने आपको लास्ट अपडेट के अंदर बताया था कि ये जो वैकेंसी के लिए बीकानेर के अंदर भेजा गया है कि जो क-, अ, सूची वाइज, यानी कि, अ, आपको कौन-कौन सी कैटेगरी में और कहां-कहां पे कितनी पोस्ट चाहिए उसकी डिटेल जो है 3 दिनों के अंदर भेज दीजिए। तो दोस्तों 100% वैकेंसी आएगी, तैयारी करना चालू कर दीजिए। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड करवाएगा। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने 2018 के अंदर भी ldc का एग्जाम करवाया था। जिन बच्चों ने भी ldc का एग्जाम दिया था जो क्लियर नहीं कर पाए, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अब तैयारी कर लो और इस एग्जाम को क्लियर कर लो। तो आइए देखते हैं दोस्तों इसके अंदर क्या syllabus रहने वाला है। जो 2018 का syllabus था वो ही 2022 में रहेगा। syllabus के अंदर कोई भी फर्क नहीं आने वाला है। तो आइए देखते हैं फेज 1। तो पहला होगा पेपर 1 और पेपर 2, दो पेपर होंगे। यस, एक qualification के बारे में भी लोग बहुत ज्यादा पूछते हैं। तो इसका जो qualification होगा दोस्तों वो है आपका ग्रेजुएशन। ग्रेजुएशन qualification होगा, लेकिन जो एग्जाम का लेवल रहेगा वो 10th लेवल का आपका एग्जाम रहने वाला है। ठीक है, जो लेवल है वो 10th लेवल, लेकिन qualification जो आपसे मांगी गई है वो है इसके अंदर ग्रेजुएशन। तो आइए अब बात करते हैं पेपर 1 में 3 घंटे का समय और 100 नंबर का पेपर और 150 क्वेश्चन आने वाले हैं। कितने क्वेश्चन? 150 क्वेश्चन आएँगे और 100 नंबर का होगा और 3 घंटे का समय दिया जाएगा। 1/3 इसके अंदर आपका निगेटिव मार्किंग भी होगा। इस बात को ध्यान में रखते हुए ही आपको पेपर स्टार्ट करना है। तो आइए अब क्या-क्या है आपके फर्स्ट पेपर में। तो सबसे पहला आप देख पा रहे हो यहाँ पे करंट अफेयर्स की बात कर दी गई है, उसके बाद भूगोल एवं प्राकृतिक संस्थान की बात कर दी गई है, उसके बाद राजस्थान यानी कि भारत का भूगोल भी आएगा और राजस्थान की कृषि एवं आर्थिक विकास के बारे में भी पूछा जाएगा। तो सबसे पहला जो पार्ट है वो रहेगा आपका जीके जीके में आपने देख लिया दोस्तों, सबसे पहला क्या रहा आपका? करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स के क्वेश्चन जो है ldc एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और सेम टू सेम ही पूछ लिया जाता है, इसलिए आप अपने करंट अफेयर्स को तैयार रखो। आपके सारे क्वेश्चन, आपका जो है करंट अफेयर्स अगर आपका तैयार है तो आप जो है 60 से 70% नंबर आराम से कवर कर सकते हो। फिर बात करता हूँ जो ये भूगोल, राजस्थान का, भारत का भूगोल आएगा, उसके बाद राजस्थान का भूगोल भी इसके अंदर आने वाला है। अब बात करते हैं राजस्थान की हिस्ट्री। तो दोस्तों एक चीज आपको बता दूं, राजस्थान के हिस्ट्री में से अब बहुत ही कम सवाल पूछे जाने लग गए हैं। राजस्थान हिस्ट्री में से दो या तीन क्वेश्चन ही आते हैं, तो राजस्थान हिस्ट्री में इतना दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है और वो दो और तीन सवाल भी बहुत इजी लेवल के आते हैं, ज़्यादा डीप में अब नहीं जाता। अब जो है एग्जाम का पैटर्न चेंज हो चुका है। एग्जाम के पैटर्न में पूछा जाता है करंट अफेयर्स और करंट डेवलपमेंट के बारे में कि क्या-क्या विकास किया जा रहा है। फिर वही है दोस्तों, मेले, संत, लोक संगीत, लोक भाषा, यानी कि राजस्थान का इतिहास और राजस्थान का कल्चर। कल्चर ध्यान रखना दोस्तों, कल्चर से रिलेटेड आपको पेपर में सात से आठ परसेंट देखने को मिलेंगे। मैं आपको ldc 2018 के चार शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, उन चारों शिफ्ट के पेपर भी आपके सामने बताऊंगा, रिसॉल्व भी करेंगे उस पेपर को, ठीक है। उसके बाद देखो दोस्तों, फिर आ गया राजस्थान के उद्योग का विकास। तो ये वाला पार्ट जो है 75 क्वेश्चन इसमें से आएंगे और दैनिक विज्ञान में से आपके पास 75 क्वेश्चन आएंगे। टोटल 150 क्वेश्चन आने वाले हैं। राजस्थान का औद्योगिक विकास, मैं आपको कह रहा हूं ना, जितने भी डेवलपमेंट होते हैं उन सभी डेवलपमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन ज्यादातर पूछे जाने लग गए हैं। अब मैं अगर साइंस की बात करूं तो साइंस के अंदर आपके पास भौतिक और रासायनिक परिवर्तन, धातु अधातु, कार्बन और कार्बन के महत्वपूर्ण यौगिक, प्रकाश का परावर्तन, जो भी आपने टेंथ लेवल में पढ़ रखा है वो सारा, इलेक्ट्रिसिटी आएगा, ठीक है, स्पेस आ जाएगा, आईटी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद आनुवांशिकी, मेंडल का जो लॉ था वो आएगा, पर्यावरण अध्ययन, एनवायरमेंटल स्टडीज के बारे में आपको पढ़ना है पूरा, जंतुओं का आर्थिक महत्व और रक्त समूह, ब्लड ग्रुप के बारे में, ठीक है। तो ये आपका रहने वाला है साइंस का टॉपिक पूरा का पूरा। उसके बाद यहाँ पे आपके जो है मैथ भी आएगी, ठीक है। मैथ के अंदर भी आपको दिया गया है ये पार्ट पूरा, मैथ के क्वेश्चन भी इसके अंदर आपके देखने को मिलेंगे दोस्तों। मैथ ज़्यादा टफ लेवल का नहीं आता है, सिंपल आएगा दोस्तों। इसमें से देखो ये वाला पार्ट जो थर्ड वाला पार्ट है, इसको आपको जरूर करना है। इसमें प्रॉफिट एंड लॉस, परसेंटेज जो है, चक्रवृद्धि ब्याज, सरल ब्याज, डिस्काउंट, ये सब चीजें इसके अंदर आ जाएगी। वैदिक विधि भी आएगा, घन वर्गमूल भी आएगा आपके पास में। उसके बाद आंकड़ों का चित्रा द्वारा, मतलब ये जो है आपका टू डी थ्री डी के अंदर भी आपका आएगा, स्टेट्स भी आएंगे, तो ये कुछ आएंगे, तो आपको अच्छे से इसकी तैयारी करनी है। अभी से प्रैक्टिस करो। मैथ जो है हमेशा प्रैक्टिस से ही आप सॉल्व कर सकते हो। मैथ में जितनी अच्छी कमांड होगी आपकी, तभी जो है आप एग्जाम को क्रैक कर पाओगे। मैथ एक स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है, अगर सही तो सही, इसलिए मैथ पे आपको फोकस जरूर करना है। ये हो गया आपका पार्ट वन। इसके अंदर आपने देख, देख लिया कि आपको क्या किया गया है। डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे और सौ नंबर का पेपर होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, तीन घंटे दिए जाएंगे और negative marking one by third इसके अंदर होने वाली है। ठीक है, उसके बाद आगे चलते हैं पार्ट टू पे। अब होगा पार्ट टू, पहला पेपर क्लियर होगा, दूसरा है आपका पार्ट टू। सेम डे ही आपको तीन और तीन छह घंटे का एग्जाम आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। इस बात को ध्यान रखो, इसके लिए प्रिपेयर रहो। छह घंटे आपको बैठकर पेपर देना है। दूसरा फेज है जनरल हिंदी और इंग्लिश। इसमें हिंदी और इंग्लिश के बहुत ही सिंपल, अगर आपने एक महीना भी हिंदी इंग्लिश को दे दिया तो आपके सिलेक्शन के चांस बढ़ जाते हैं। हिंदी के 75 क्वेश्चन और इंग्लिश के 75 क्वेश्चन आते हैं। निगेटिव मार्किंग होने की वजह से कम से कम क्वेश्चन अटेंड करने हैं। हिंदी में क्वेश्चन ऐसे इस तरीके से दिखते हैं हमें कि हम इस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं और हम सही करके आ जाते हैं और वो पर्सन हमारा गलत हो जाता है। तो हिंदी हमें बहुत ही कम और बहुत ही सही और बहुत ही प्रैक्टिस से करनी है। हिंदी बहुत कंफ्यूज करता है आपको एग्जाम के अंदर, लेकिन आएगा बहुत इजी। देखो आप हिंदी का जो syllabus है, अगर आप ldc या किसी भी तरीके के एग्जाम देते जा रहे हो तो हिंदी का syllabus कॉमन रहता है और इन्हीं सब चीज़ों को इसके अंदर आपको पढ़ना है, प्रैक्टिस करना है और आपको पेपर देना है। फिर हम बात करते हैं इंग्लिश की, तो इंग्लिश में भी आपके सेवेंटी फाइव, 75 नंबर का इंग्लिश का पेपर होगा। इसमें भी क्वेश्चन आपको यहाँ दिख रहे हैं, बहुत ही इजी लेवल का क्वेश्चन आएगा, तो आपको इसके अंदर भी बहुत ही सोच समझ के पढ़ना पड़ेगा। देखो दोस्तों, इतना इजी नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि इम्पॉसिबल है। इसलिए आपको इस तरीके से तैयारी करनी पड़ेगी, आपको इस तरीके का टाइम टेबल क्रिएट करना पड़ेगा कि मेरे को इस 2022 में अगर ldc बनना है तो मुझे कुछ जो है चीज़ें छोड़नी पड़ेगी, आपको बहुत चीज़ें सेक्रीफाइस करनी पड़ेगी। इन सेक्रीफाइस की वजह से ही आप जो है इस ldc एग्जाम को क्रैक कर पाओगे। आप सोचते हो बिना सेक्रीफाइस करे, बिना पढ़े मैं एग्जाम में बैठ जाऊंगा और या एक या दो महीने या चार महीने पढ़ के मैं तैयारी कर लूंगा, तो नहीं दोस्तों, बहुत ही ध्यान से बारीकी से पढ़ना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, उसके बाद ही एग्जाम को आप क्रैक कर पाओगे। ऐसे ही एग्जाम क्रैक नहीं होगा। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, यही आपका 2022 का syllabus रहने वाला है, आप पढ़ाई स्टार्ट कर दो दोस्तों। कोई भी प्रॉब्लम आती है तो डिस्कस करो, मैं रिजॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। Thank you, have a nice day, bye bye.